कानपूर आज जिराग 19 दिसम्बर 2022 को कानपूर के सराया चौराहे से नई चुंगी तक नशामुक्ती अभियान रैली निकाली गई जमियत उलेमा कानपुर शहर के नेतथवों में नशा मुक्ति अभियान की रैली इस सरईया चौणाहे से नई चुंगी तक नशा मुक्ति अभियान रैली निकाली गई जिसमें कानपुर के उलेमाओं ने बर्चल कर हिस्सा लिया और लोगों कुछ जाग रूप किया कि नशे से दूर रहे और किसी प्रकार कर नशा ना करें जिसमें पुलिस प्रिशासन ने भी रैली में आये तमाम लोगों के साथ सराया से नई चुंगी तक पैदल रैली में भाग लिया उलेमाओं का कहना कि नशा से लोगों की जिन्दगी खराब हो जाती है और वा खुश भी नहीं कर सकते हैं जो आदमी नशे की लेद में पढ़ जाता है उसका पुरा परिवार बरबाद हो जाता है इसलिए आप लोग नशा ना करें और नशा करने वालों को खुद समझाएं कि वा नशा ना करें इसलिए परकार की डैली निकालते रहें और लोगों कुछ जागरूप करते रहें कि वा नशे से दूर रहें और अपने परिवार और अपने बच्छों के अच्छी पढ़ाई और अच्छी स्तेहथ के बारे में सोचें जमियात उलेमा कानपुर ने लोगों को शपात भी दिरुआई कि वा आज की बाद दशाना करें आठिया नियूस 34 के लिए नौशाद अहमद की रिपोर्ट यह समाच दार की अपराक्त बारद प्रार प्रभरत दिसंगी है वहीं दूसरी स्हिली जाइलहेन पराद बार अठी मोद्द पर शासर उस पर निगा रखे ये तहां से आ रहे हैं और ऐसे लोगों की फिराफ सक्त पर सक्त कारवाई की जाए जंगतुरमा शहर कांपूर की तरफ से शहर को और समाथ को नशा मुक्त बनाने के लिए 18 दिसंबर से 25 दिसंबर कर नशा गिरोधी अभियान पूरे शहर में च स्रइया से स्रहिया से बादार होते हुए, क्योंकि चवडाये पर याए है हमारा मकुद यह है कि नशा अगरी शूट जाता है वाले वाले तबाह होते हैं, फूरा थूपा बदूब कुल कामा हो जाता है। यह पहले रही है, इससे पहले भी आप लोग निकाली गई? तो अभी तक आप लोगे निखायत का नहीं, उसका असल बहुत बढ़ा है। और आगे कब तक निकालेंगे? अब अब स्पारागेश अरे कांपूर के से लिया हूं प्रिदेश की हर छोटी बड़ी ख़बर के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चेनल R.D.I. News 24 और पेला अइकन दबाना ना भूरें जिससे हर खबर आप तक पहुचा सके हम सबसे पहले